देश में चल रहे कई सारी गतिविधियों में से सबसे बड़ा मुद्दा nrc का निकल कर आ रहा है। nrc नागरिकता संशोधन बिल, ये है क्या, इसके बारे में जानने के लिए पूरे वीडियो को देखें। बिल पर चर्चा करते हुए केंद्रीय गृह मंत्री amit shah ने साफ कहा है कि मोदी सरकार देश में नेशनल रजिस्टर और जब nrc की प्रक्रिया पूरी हो जाएगी तो देश में एक भी अवैध घुसपैठिया नहीं रह जाएगा। amit shah ने कहा कि मानकर चलिए nrc आने वाला है। बता दें कि इस वक्त सिर्फ assam में इन nrc की प्रक्रिया चल रही है। अब तक हुई कार्यवाही में लगभग 19 लाख लोगों का नाम nrc रजिस्टर में नहीं आया है। assam में ऐसे लोगों के लिए रजिस्ट्रेशन बनाया जा रहा है। nrc वो प्रक्रिया है जिसके जरिए देश में गैर कानूनी तौर पर रह रहे अवैध घुसपैठियों को पहचानने की कोशिश की जा रही है। देश के गृह मंत्री amit shah ने ऐसे अवैध लोगों को देश से बाहर निकालने का वादा किया है। इसके दूसरी तरफ नागरिकता संशोधन बिल क्या है? नागरिकता संशोधन बिल 2019 नागरिकता संशोधन विधेयक 1955 में अफगानिस्तान और बांग्लादेश के छह समुदाय हिंदू, सिख, जैन, बौद्ध, ईसाई और पारसी धर्म के लोगों को नागरिकता देना है। इसमें वह सभी शामिल होंगे जो वैध दस्तावेज के बिल दस्तावेज के बिना भारत आए हैं या जिनके दस्तावेज की समय सीमा समाप्त हो गई है। अगर कोई व्यक्ति इन तीन देशों में से आया है और उसके पास अपने माता-पिता का जन्म प्रमाण पत्र नहीं है, तब भी छह साल के निवास के बाद उसे यहाँ की नागरिकता मिल जाएगी। नागरिकता संशोधन बिल और NRC में अंतर क्या है? अभी assam में हुए nrc की प्रक्रिया का उद्देश्य अवैध प्रवासियों की पहचान वंचित कराना था। इसके मुताबिक किसी व्यक्ति को भारत का नागरिक होने के लिए ये सब साबित करना होगा, जिसके तहत कई सारे लोगों को इस देश में निकाल दिया जाएगा जिनका प्रमाण पत्र नहीं होगा।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।